एवरीवन आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे class six English alive text book का चैप्टर नंबर फाइव जो कि है the man on the island ये इजलैंड भले ही लिखा जाता हो, पर इसे आइलैंड स्पेल में इसे इजलैंड होता है और मुँह से बोलने में ये आइलैंड कहा जाता है। और मैं आपको बताना चाहूँगी, हमारा telegram channel भी है, आप वहाँ जाके उसे ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे हम क्वेश्चन पेपर्स प्रोवाइड करेंगे, एग्ज़ाम प्रोवाइड करेंगे और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स भी कभी कभार प्रोवाइड हो जाएँगे और बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ें भी आप लोगों को मिल जाएगी। बस टाइप कीजिए एजुकेशन इन होम या फिर हम अपनी आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल देंगे। अभी हम देखते हैं इसके वर्ड मीनिंग। सबसे पहला वर्ड है क्लैप्स्ड। क्लैप्स मतलब कस के पकड़ना या फिर बहुत कस के उसे मतलब छोड़ना नहीं, एकदम फर्मली पकड़ लेना। मर्सी, मर्सी मतलब काइंडनेस या फिर किसी को माफ़ कर देना, दया करना। शिपवेक, शिपवेक मतलब एक्सपीरियंस है शिपवेक। शिपवेक मतलब जब कोई शिप का एक्सीडेंट हो जाता है ना सी में और जो पूरी शिप जो है पूरी डिस्ट्रॉय हो जाती है, ख़राब हो जाती है। मैरूंड, मैरूंड मतलब होता है उसे वाप छोड़ दिया जाता है या फिर एक जगह पे छोड़ या फिर एक ऐसी जगह छोड़ दिया जाता है जहाँ से वो निकल ना सके। पिरेट्स, पिरेट्स मतलब जो सेलर्स होते हैं और जो रॉबर्स होते हैं जो एक दूसरे की शिप अटैक करते हैं सी में। फिर है फिंगरिंग। फिंगरिंग मतलब है टचिंग और हैंडलिंग विथ फिंगर्स, किसी चीज़ को हाथों से पकड़ना या छूना। ए, ए का मतलब होता है यस, और हैक्टिक वर्ड है यस के लिए। फिर वोयज है। वोयज मतलब long journeys on a ship, लंबी लंबी यात्राएँ शिप में। नेस्टी कॉर्नर मतलब बैड या फिर अनप्लीजेंट सिचुएशन, अच्छी सिचुएशन ना होना। अ वे आउट का मतलब होता है deal with the problem. Deal मतलब प्रॉब्लम, मतलब प्रॉब्लम के साथ डील करना। जेनरस मतलब होता है अच्छा इंसान, willing to give money, specially मतलब जो सोचा उससे भी ज़्यादा पैसे दे देता है वो इंसान। इस तरह का एक जनरस आदमी, मतलब हम नहीं बोल सकते कि वो तो बहुत जनरस आदमी है, वो हेल्प करते हैं, बहुत अच्छे हैं, तो वो जनरस होता है। अच्छा। स्क्वायर, एक लैंड ओनर जिसके पास बहुत ही बड़ी मतलब बहुत इज्जत होती है उसकी सोसाइटी में पूरी, और एक इंग्लिश विलेज में, इंग्लिश मतलब जहाँ पे बहुत लोग इंग्लिश बोला करते हैं। पैसेज मतलब एक ट्रिप होती है या फिर एक जर्नी जो कि शिप पर होती है। मेट, मेट मतलब साथी, the person who is second in command of ship.
To after the captain तो मतलब वो कैप्टन के बाद जिसकी सबसे ज़्यादा रैंक होती है उसको मेट कहते हैं। In charge of having responsibility for देखिए जैसे हम नहीं बोलते you are in charge of the choir group तो मतलब आप गाने वाले ग्रुप के इंचार्ज हो मतलब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। एंशियसली मतलब वरीडली बहुत चिंता करते हुए। कैनन मतलब बड़ी बड़ी ऐसे तोपे टाइप गोलियाँ नहीं होती, ऐसे करके तो उसे कैनल बोला जाता है, जो कि लड़ाइयों में इस्तेमाल होती है। फिर अभी अभी हम इन सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है। Ben Gunn was marooned on island for three years. The man on the island asked Jim for some cheese. Flint buried the treasure and killed the six men who accompanied him to his island. The cannon had stopped but the guns were fired. तो यहाँ से मतलब दिया गया कि बेन गन को मरून मतलब अकेला छोड़ दिया गया था तीन साल के लिए आइलैंड पे। और जो आदमी है आइलैंड पे वो जिम से पूछता है कि उसके पास चीज़ है क्या। फिर जो फ्लिंट का फ्लिंट ख़जाना छुपा देता है और बाकी के जो साथी होते हैं उन्हें मार मार देता है। फिर जो कैनन जो बड़ी बड़े बंदूकें होती हैं वो फायर होना बंद हो जाती हैं, पर बेंग बट गन्स जो है वो फायर तब भी होती रहती है। हाई अबव सम ट्रीज मतलब पेड़ों के एकदम ऊपर कुछ अंग्रेज़ी मतलब इंग्लिश अंग्रेज़ लोगों के फ्लैग उड़ रहे थे। अब इन क्वेश्चंस को ब्रीफली आंसर करना है। Why did Jim think that there was someone atop the hill among the trees? Jim को ऐसा क्यों लगा कि कोई आ, मतलब हिल के ऊपर है या फिर ट्रीज के आसपास है? तो जिम को ना एक फिगर दिखा, run from on one tree to another, one tree to another, मतलब एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर उसे भागता हुआ कोई फिगर दिखा। Some stones came rolling down a side of hill, कुछ पत्थर नीचे आते गए, लग ऐसा लग रहा था कि कोई भाग रहा है और उसके भागने से धम धम से ना पत्थर नीचे आ रहे हैं। तो अभी हमें क्वेश्चन टू में उस आदमी को डिस्क्राइब करना है जिससे जिम आइलैंड पे मिला था। He was a white man, वो एक गोरा चिट्टा इंसान था, पर उसको धूप में रहने की वजह से वो काला हो गया था। इसकी आँखें ब्लू आँखें जो थी उसके ब्लू आँखें उसके चेहरे पे, काले चेहरे पे बहुत अजीब दिख रही थी। उसके बाल और उसकी दाढ़ी दोनों ही लंबी और बहुत ही सफ़ेद थी। उसके क्लोथ्स रैग मतलब रैग मतलब बोरे टाइप थे और उसको हेल्ड टुगेदर मतलब हम अपने कपड़े धागे से सिला करते हैं, वो आ, कोई जंगली धागे से या फिर अपनी जो कपड़े हैं वो लकड़ी से सिला करता था। तो मतलब कैसे अजीब से कपड़े होंगे उसके।
How did the man on the island come to be there? वहाँ पे वो जो आदमी था वो आखिर वो वहाँ पहुँचा कैसे? तो तीन साल पहले की बात है जब बेन गन दूसरी शिप पे था तो उसने इस आइलैंड को देखा। तो बेन गन ने अपने दोस्तों से कहा, अपने साथियों से कहा कि वहाँ पे फ्लिंट का आइलैंड है और वहाँ पे उसने अपना ख़जाना छुपा रखा है, हमें वो ख़जाना ढूंढना चाहिए। तो वो उसकी बात मानते हुए वहाँ पे बारह दिनों तक ख़जाना ढूंढते हैं, पर उन्हें ख़जाना नहीं मिलता है। तो उसकी शिपमेट्स बहुत गुस्सा हो जाते हैं, उसके साथी बहुत गुस्सा हो जाते हैं और उसे वहीं छोड़ देते हैं अकेला। और उसके साथ एक गन, एक बंदूक और एक एक्स, एक्स मतलब कुल्हाड़ी छोड़ के चले जाते हैं ताकि वो फ्लिंट का ट्रेजर ढूंढे और वो चले जाते हैं। तो यही होता है। और what food item did Ben Gunn ask Jim and why? तो बेन गन ने क्या पूछा जिम के लिए और क्यों पूछा? तो बेन गन को क्या चाहिए था? चीज़ चाहिए था। तो he asked for some cheese. For three years Ben Gunn have lived on wild goats, berry, shellfish. He was really keen to for some proper food. Night after night he dreamt of cheese. He would give anything just for a taste of it. तो वो उस आ, मतलब जिम से पूछता है कि क्या उसके पास चीज़ है, क्योंकि तीन सालों से उसने अच्छे खाने नहीं खाए हैं, वो बकरियाँ खा रहा है, नहीं तो कच्ची कच्ची बेरीज या शेलफिश खा रहा है जो कि बहुत ही गंदी होती है, उसे ढंग का खाना नहीं मिला। तो वो कहता है कि वो एक बस उसे हल्का सा चखने के लिए भी अपना सब कुछ दे सकता है, चीज़ को चखने के लिए। फिर अभी हम इन क्वेश्चंस को सोचना है, उसके बाद आंसर करना है। Do you think Ben Gunn had found the hidden treasure? Support your answer evidence from the story. तो क्या आपको लगता है कि बेन गन को ख़जाना मिल गया होगा? अगर हाँ तो बताइए ऐसा आप क्यों सोचते हैं। तो हाँ, बिल्कुल हाँ, क्योंकि बेन गन को ख़जाना मिल गया होगा। Ben Gunn must have found the hidden treasure. Ben told them that his shipmates left him with an axe and a gun for the island three years ago to search for the treasure. तो तीन साल पहले वो उसे छोड़ के गए थे, तीन साल बहुत ज़्यादा होते हैं। तो earlier Ben Gunn also mention the Jim that he was rich. तो मतलब वो इतने साल रहा तो ऐसा तो पॉसिबल है नहीं कि उसे ख़जाना ना मिला। उसने हर एक कोने कोने वाली जगह देख ली होगी। और उसने ये भी बोला था ऐसे मतलब इस स्टाइल में कि मैं अब रिच हूँ, रिच हूँ। तो उसने थोड़ा सा हिंट दिया था कि उसे ख़जाना मिल चुका है। और ये सारे पॉइंट्स जो है बताता है कि बेन गन को शायद ट्रेजर मिल गया होगा। फिर क्वेश्चन टू है इसका, why do you think Ben Gunn decided not to go together to the ship? मतलब उस शिप में क्यों नहीं जाना है, उसने ऐसा क्यों सोचा कि मैं ना जाऊँ? तो बेन गन ने डिसाइड किया कि वो जिम के साथ नहीं जाएगा, क्योंकि अगर वो वहाँ जाता तो उसे बहुत सारे लोग घेर लेते, उसके ख़जाने के बारे में सबको पता चल जाता, सब उससे सवाल करने लगते कि ये कहाँ से ख़जाना है। Which he had probably found and hidden on the island and which he did not want to part with और वो किसी को भी अपने ख़जाने का बंटवारा नहीं देना चाहता। तो इसलिए ये था हमारा chapter the man on island. अच्छा लगे तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने telegram channel में भी ज्वाइन हो जाइए। Thank you.